क्यों माचिस क्यों नहीं थी सर पूजा घर में रखी थी तो पूजा घर से ले ले नी थी सर नहया नहीं था अब ये नहया क्यों नहीं थे सर पानी नहीं था अरे ये पानी क्यों नहीं था सर मोटर नहीं चल रही थी अरे यार ये मोटर क्यों नहीं चल रही थी सर कितने वार अच्छा कपिल तुम बताओ मुझे कि अगर एक तरफ पैसा हो और दूसरी तरफ अकल तो तुम क्या लोगे सर मैं तो पैसा ही चुनूंगा गलत अगर मैं तुम्हारी जगा होता तो अकल चुनता कि कहा सर आपने जिसके पास जिस चीज की कमी होती है वो वही चुनता है अलोज तुम खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ शबाश अच्छा बेटा ये बताओ कौन सी चिडिया सबसे तेज उड़ती है सर हाथी तरह पापा क्या करते हैं सर मेरे पापा दौद इबराहिम के शू बच्चो लिखो लिखो हाथी करता अच्छा बेटा महेंदर एक बात नो बताओ किसी साइन्टिस्त का नाम बोले तो तो सर आलिया भर्टालिया भर्ट मलायक ये सिखाराओं में दुए नहीं नहीं सर ये तो बच्पन से ही तोत्रा है इसका मत्रव है आर्या भर्ट तो मुझे ये बताओ कि 1869 में क्या हुआ था सर कांदी जी का जनम शाबाश शाबाश बिलकुल सही अच्छा हो तो एक बात और बताओ कि 1872 में क्या हुआ था सर कांदी जी तीन साल के हो गए थे देखा बच्चो जो अपनी बात दूसरों को समझा ना सके सर क्या मतलब मुझे कुछ समझे नहीं आए ओके वन मोर तरी सिंपल कॉस्चन नेम वन अनिमल फाउंड इन दर डिजर्ट अच्छा बच्चो मैं तुम्हे एक बात बताओं कि सर आप कह रही थे कि दिली में कुत्तः मार है अच्छा कुलंड़ बेटा तुम्हे जब कर लेसन याद करने को दिया था वह याद करके आये हो नहीं सर नहीं कर पाया अरे क्यों नहीं कर पाया भाई सर लाइट चली गे थी तो क्या लाइट आई नहीं आई थी गुरुजी गुरुजी जैसे ही मैं पढ़ने बैठा फिर से चली गे और उसके बाद धिर कभी लाइट आई गी नहीं गुरुजी आई तो थी पर मैं इस तर से पढ़ने नहीं बैठा कि कहीं लाई दुबारा ना चली जाए अच्छा विकेश बिटा ये के बाद क्या आता है गुरुजी ये के बाद ए क्या बोलती तुछ अच्छा बीटा मैं तेरी जान निकाल दूँगा इसको जबा इंग्लिश में ट्रांसलेट करो तेरी इंग्लिश गई भाड में तुम अन्ने हाथ तो लगा के अधिकार अच्छा बीटा सुनील तो मुझे ये बताओ कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में क्या फरक होता है सर इंपोर्ट का मतलब सौनिया गांधी एक्सपोर्ट का मतलब सानिया मिर्श क्राइक देखर हो मिटा सुनी जों समझ के जवाब दो अच्छा अब ऐसी कहानी सुनाओ जिससे हमें कुछ सिख्षा मिलती हूँ कि सठ मैंने जब उसको फौण किया उसने फौन देर्ट दु मैंने पहूंद देर इससेma हो हई एससे ये मिलती है अब आखी समाने, अगर तुहें मजने के बाद, यमराज ये पूछे, कि तु स्वर्ग में जाओगे ये नर्क में, तो तु कहा जाना पसंद कराओगे? गुद जी, मैं यमराज को बोलूँगा, कि बृत्वी से मेरा मुवाइल और चार्चर मंगवा दे, फिर मैं कहीं भी रह लूँगा, चाहे मुझे स्वर्ग बेजो, या नर्क बेजो, ललाएको, खाय हो जाओ, ये पढ़ाया मैंने तुम्हें आस तक, तुमने मेरा पुरा न तुम्हें बच्चों के जवाबों ने तो मेरा दिमाग ही जखजोर दिया है, ये सीने में भी दर्द उठ रहा है, ये ताहरे में चक्कर आ रहा है, आपानी, पानी, पानी प्रुम्हें जवाबों के तुम्हें बच्चों पानी